कि अज़िए खड़ा होकर इस जूट को जूट क्यों नहीं बोलता और क्यों नहीं सुप्रीम कोट और हाई कोट में जाकर इस बात को चैलेंज करता है हम तो इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि मैं डेंटिस्ट नहीं हूँ अगर मैं करूँगा तो कोट सबसे पहला सवाल पूछेगा कि आपको आती है कुछ दान्तों की बात कुछ जानते हैं आप जब डेंटिस्ट जाएगा कोट में तो वो ये सिद्ध करेगा कि कोई भी टूथपेस जिसमें फ्लोराइड होता है और थाउजन टीपीम से ज़्यादा होता है तो वो सारे के सारे टूथपेस जहर हो जाते हैं वो पेस्ट नहीं रहते ये बात अगर मैं कहूंगा कोट में तो कोट मेरी बात मानेगा नहीं वो पूछेगा आपके पास डिगरी है क्या सत्य मुझे मुझे मालू है कि थाउजन पीपीम से ज़्यादा अगर फ्लोराइड है किसी भी टूथपेस्ट में तो वो टूथपेस्ट टूथपेस्ट नह नहीं रहे हैं और जिनके पास प्रमान पत्र नहीं है वो बाहर रहके खिसी आके रह जा रहे हमारे जैसे लोग और दरल ले से कॉल गेट बिक रहा है इस देश मैंने मुझे कभी-कभी लगता है कि हिंदुस्तान के सारे डेंटिस्टों का ये सरासर अपमान है जो रोज टेली इस देश में बन गया और कभी नोंने लाइफ वोई साब उनको पराण पत्र दे दिया लेकिन रोज विग्यापन उनका ये है और हम सब खामोशी के साथ बैचते हुए इसको देख रहे हैं और ये देश के साथ भयंकर गद्दारी का काम चल रहा है बेईमानी का काम चल रह जिनको मालूम है कि इसमें जहर है वही शान्त है जितने डॉक्तर हैं नुट्रीशनल जिनको नुट्रीशन का बहुत ग्यान है दिली में एक डॉक्तर जेएं हैॉल इंडिया इंस्क्यूट में जो नृूट्रिशन डिपार्टमेट के हैड बाने जाते मैंने एक दिन पूछा कि डॉक्टर साथ यह पेपसी कोला में क्या है तो कहने लगे कार्बंडा यॉक्साइड है मैंने का और क्या है फॉस्पोरिक ऐसेड है मैंने का और क्या है सोडियम ग्लूटामेट है मैंने का और क्या है कि इसके जादा और क्या जोई है तुमको ये चार जहरी काफी है आदमी को मारने के लिए तो मैंने कहा कि अगर ये पेपसी कोला में चार जहर है तो आप इस बात को गाउं गाउं में कहते क्यों नहीं जाके तो मैंने उनसे कहा, कि आपके पास जो ग्यान है, उस ग्यान का देश के लिए क्या उप्योग है? आपने ये जो ग्यान हासिल किया डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ी है लाखों रुपए इस देश का आपने खर्च किया है और लाखों रुपए खर्च करके जो ग्यान अर्जित किया है उसका इस देश को रिटर्न क्या मिल रहा है तो कहने लगे फुरसत ही नहीं है तो किस से फुरसत नहीं है वियक्तिकत स्वार्फ से फुरसत नहीं है तो मैंने का एक दिन डॉक्टर साब ये सारा का सारा देश बरबाद हो जाएगा और इस देश की नौजवान पिर भी बरबाद हो जाएगी और हो सकता है आपके बेटा-बेटी भी उसमें बरबाद हो जाएं तब भी आप कहेंगे कि आपको फुरसत नहीं और दुर्भागी यही है स्टेश कि जिनके पास यह ग्यान है जो मल्टीनेशनल कमपनियों का परदाफाश कर सकते हैं जो यह बता सकते हैं कि इनके बनाए हुए सामानों में कोई निउट्रिशनल वैल्यू नहीं है डॉक्टर जैन नहीं मुझको कहा कि पेपसी कोला और कोका कोला में एक पैसे का भी निउट्रिशनल वैल्यू नहीं है और देश के लोग 10 रुपिया खर्च कर रहे हैं पेपसी पीने के लिए और कोका पीने के लिए 10 रुपिया खर्च करके एक पैसे की भी निउट्रिशनल वैल्यू नहीं मिल रही है हमको लेकिन वो देश में सबसे ज़्यादा भिक रहा है लोग अब शुद्ध पानी पीना पसंद नहीं करते हैं उसकी जगे पैसी और कोका कोला पी लेते हैं तो जिस चीज की एक पैसे की एक प्रतिशत भी निउट्रिशनल वैल्यू ना हो और वो चीज इस देश में महंगी बिक रही हो दूद से ज़्यादा पैसी कोला बिकता है 33 रुपए लीटर का और दूद बिकता है 14 रुपए लीटर का तो 14 रुपए लीटर का गाय का दूद और 33 रुपए का कारबन डायोकसाइड मिलाया हुआ पानी और उसको कहते हैं लहर पैसी और कहते हैं दा चॉइस आफ निव जनरेशन the choice of new generation नहीं है बलकि choice of new degeneration है लेकिन करें क्या उसका और उससे भी ज़्यादा मुझे गुसा तब आता है जब हिंदुस्तान में कुछ कमपनियां अपने health tonic बेजती हैं जिन में health के नाम पर कुछ नहीं है बॉर्न बिटा कॉमपलॉन, मॉल्टोवा हॉर्लिक्स, प्रोटीनेक्स ऐसे तमाम तरह के जो health tonics बिक रहे हैं, डॉक्टर जैन के अनुसार इन में किसी में भी health के नाम पर कुछ नहीं है और आप चाहें तो अपने बच्चे को चने का सत्तू खिलाएं जो का सत्तू खिलाएं तो उससे जितनी health बनेगी आप 100 डिब्बे प्रोटीनेक्स के खिला लीजे कोई health नहीं बनने वाली 100 डिब्बे आप बॉर्न बीटा के खिला दीजे कुछ नहीं बनने वाला उस और आप अगर एक डिब्बा बॉर्न बीटा का खरी देंगे, तो कम से कम 200-200 रुपए का है एक किलो का तो 200-200 रुपए का एक किलो बॉर्न बीटा खरीद के तो खाएंगे लेकिन किसी को आप कहिए कि मुंफली खाओ गुड के साथ तो नहीं खाएगा कोई रोज अगर गुड के साथ मुंफली खाए तो जितनी प्रोटीन उससे मिलती है जितना कार्वो हाइडरेट उसमें से निकलता जितनी और दूसरी चीज़ें हमको मिलती है उतनी 100 पैकेट बूस्ट खाने से नहीं मिल सकती लेकिन मुंफली का गुड के साथ खाने का परचार तो नहीं है लेकिन बॉर्ण बीटा का परचार है और ये जो बॉर्ण बीटा, मॉल्टोवा इन तमाम चीज़ों में मिलाते क्या है तो एक बार मैंने डॉक्टर जेहन से कहा कि आपके पास तो ओल इंडिया इंस्ट्यूट की इतनी बड़ी लिबरेटरी है आप जिरा इसमें पता करिए कि ये मिलाते क्या है कैसे बनाते हैं बॉर्ण बीटा तो उन्होंने तीन महीने के बाद मुझे एक लंबी सी चिट्छी भेजी उसमें हर एक के बारे में लिखा कि देखो बॉर्ण बीटा कैसे बनता बॉर्न बीटा बनता है मूंग फली की खली से मूंग फली की खड़ मैंने मूंग फली के दाने में से तेल निकालने के बाद जो वेस्ट बचता है उससे बनता है बॉर्न बीटा मेरे गाओं में मूंग फली के तेल के निकालने के बाद जो वेस्ट बनता है उसको जानवर खाते हैं लेकिन हमारे देश में इंटेलिजेंट लोग वोई खाते हैं बॉर्ण विटा के नाम है और आप बादार में चले जाएए मुंगफली की खली आपको 20-25 रुपई किलो में मिल जाएगी गुजरात में तो उससे भी सस्ती मिलेग मैं तो मेरे गाओं की बाद कर रहा हूं जहां मुंफली होती नहीं बिल्कुल यहां तो सिंगदाना इतना होता है गुजरात में मुश्किल से 20-25 रुपई किलो में खली मिलेगी उसको वो बेचते हैं 200-200 रुपई किलो में और हम लोग तक्नी की भाचा में कहते हैं वैल्य जेब काटली आपकी और आपके रहें वैल्यू एडिट हो गया उन्हीं डॉक्तर जैन साब में मुझे बताया कि हॉर्लिक्स में क्या है कुछ नहीं है जो का सत्तू और चने का सत्तू बियार में उसको हम लोग कहते हैं सत्तू अंग्रेजी में कहते हैं हॉर्लिक्स अब किस नहीं हैं कि हाँ कुछ इंपोर्ट जैसी चीज चीज है उसमें कंटेंट क्या है कुछ नहीं उस पर लिखा हुआ है साफ साफ इने ही मॉल्ट माने ही होता है जो का सत्तू जो का सत्तू से खरीद लिजे चने का सत्तू बजार से खरीद लीजे 20-25-30 रुपई किलो में मिलेगा लेकिन हॉरलिक्स खरीदिये तो 160 रुपई में 1 किलो मिलेगा और ये जितने हेल्थ टॉनिक्स भिक रहे हैं इन मैसे किसी से भी एक पैसे की हेल्थ नहीं आती लेकिन हिंदुस्तान की क्या बरबादी है हर साल हम 1000 करोर रुपई के हेल्थ टॉनिक्स खाते हैं इस देश में हर साल एक पैसे भी हेल्थ जिससे नहीं आती सिर्फ एक mental satisfaction है कोई हेल्थ नहीं है उससे लेकिन एक 1000 करोर रुपई के हेल्थ टॉनिक्स इस देश में बिग जा क्यों बिगते हैं जानते हैं टेलिवीजन पर एक idiotic advertisement आता एक छोटा सा बच्चा कूते हुए आता कहता आए में कॉम्पलॉन बोई तो एक छोटी बच्ची कहती है आए मैं कॉम्पलॉन गर्ल इसका माहनी क्या है मैं कॉम्पलॉन का बेटा हूँ और बच्ची कह रही है मैं कॉम्पलॉन की बेटी हूँ और कॉम्पलॉन क्या है तिन का डिबबा अब आप तो डॉक्टर हैं आप जरा बताईए कि टिन के डिबाखे भी बेटा-बेटी हो सकते हैं। ऐसा कोई साइंस है दुनिया में। लेकिन चल रहा है सारे देश में। इसलिए भिक रहा है कॉमपलॉन। इसलिए भिक रहा है बॉर्णवीटा। यह उसका नाम है तैंदुलकर। वो कहता है मेरी शक्ती बूस्ट। मने सचिन तैंदुलकर की शक्ती बूस्ट। तो सचिन तैंदुलकर की अम्मा को एक आप चिट्थी लिखिए। कि यह सचिन तैंदुलकर बूस्ट की के तैंदुलकर बनाए क्या। कपिल देव की शक्ती बूस्ट कोई भी खिलाडी बूस्ट खाके खिलाडी नहीं बसकता एक सबसे ज़्यादा महेंगा खिलाडी माना जाता है टैनिस का उसका नाम है बोरिस बेकर सबसे ज़्यादा ताकतवर भी है उसकी लगाई हुई एक सो साथ किलो मीटर प्रतिगंटे की रफतार से निकलती है मने ट्रेन भी जिस रफतार से नहीं जाती है उस रफतार से उसकी गेंद जो मारता है वो जाती है कितनी पावर होगी उसके शॉट्स में और आप कभी भी बॉरिस बेकर को देखिए खेल जब भी रुकता है में जितनी शक्ति है दुनिया के किसी भी हेल्थ टॉनिक में हो नहीं सकती लेकिन दुर्भा कि क्या है कि इन चीजों का प्रचार इस देश की जनता में ना के बराबर है कि इन चीजों के बराबर है